सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं NEET PHYSICS के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं, PYQ जिनको कहते हैं आप, इस वर्ड से आप नोन होंगे, उसके क्वेश्चंस अपलोड कर रहे हैं। चैप्टर है electrostatics potential and capacitance. Funda clear होगा चैप्टर का तभी आप इसकी तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है। हम एक वीडियो में एक एक क्वेश्चन अपलोड कर रहे हैं जानबूझ करके, नहीं इसलिए नहीं कि नंबर ऑफ वीडियोज बढ़ जाएं, इसलिए कि आप थोड़ा थोड़ा तैयार करते रहें। देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन NEET 2012, जो कि पहले PMT के नाम जाना जाता था, तो PMT 2012 कह दीजिए, में पूछा गया है। हम जब तक क्वेश्चन पढ़ते हैं तब तक आप उस क्वेश्चन को देखिए। क्वेश्चन कह रहा है कि four electric charges plus Q, small Q लिखा है, plus Q plus Q minus Q minus Q are placed at the corners of a square of side 12। See figure, एक फिगर बना हुआ है नीचे, उसमें कह रहे हैं कि चार चार्जेस रखे हुए हैं, ए बी सी डी उसकी कॉर्नर्स हैं, इसमें प्लस एक में ए बी सी डी तो हमने मान लेते हैं, यहाँ पर दिया नहीं है, कोई भी कॉर्नर के कुछ भी नाम दे दो। उन कॉर्नर्स पे plus Q plus Q minus Q minus Q charges रखे हुए हैं और इसकी साइड 2L है। A is the midway between the two charges minus Q plus plus Q plus Q के बीच में एक ए पॉइंट दिया है, आपको दिख रहा है। तो कह रहे हैं फोर electric charges कॉर्नर पे हैं, the electric potential at A, A पर आपको electric potential निकालना है। देखो पहले तो बात कर लेते हैं कि क्वेश्चन कह क्या रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन गलती PMT 2011 का है, ये PMT 2011 का है। ये स्क्वायर है, इसमें plus Q plus Q minus Q और माइनस क्यू, और इसका मिड पॉइंट ए है और इस पॉइंट पे नेट पोटेंशियल निकालना है। तो आप जानते हैं कि पोटेंशियल हर एक चार्ज यहाँ पर क्रिएट करेगा और potential due to point charge का फॉर्मूला क्या होता है, के q upon are. Q बोले तो one upon four pi epsilon naught Q upon R. तो इस चार्ज से इसकी दूरी मालूम है, इसका नाम दे दो P Q R S, P Q R S. इस चार्ज से दूरी मालूम है, यहां से दूरी नहीं मालूम ना, तो ये दूरी निकालनी पड़ेगी आपको पहले, और ये दूरी आपको निकालनी पड़ेगी, यानी एस ए निकालनी पड़ेगी और एस आर निकालनी पड़ेगी। तो आपको साफ साफ दिख रहा है ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एल है, ये 2L है, तो ये निकालोगे। कैसे निकालोगे? इन ट्रायंगल एस ए पी में S A square is equal to S P square plus A P square. ये आप जानते हैं कि ये पाइथागोरस की थ्योरम है, ठीक है। आपको एग्जाम में नहीं निकालना है, डायरेक्ट कर देना है, इतना आप जानते हैं। तो S A square will equal to इसको हम फिलहाल स्मॉल आर मान लेते हैं, ये भी दूरी सेम होगी, आर मान लेते हैं। तो एस पी बोले तो एस पी है टू एल, तो ये आएगा फोर एल स्क्वायर, और ए पी बोले तो एल स्क्वायर, यानी कि फाइव एल स्क्वायर, यानी कि एस ए की वैल्यू जिसको का आपने आर माना है वो एल अंडर रूट फाइव आएगा। तो स्मॉल आर ये भी मालूम हो गया, ये भी मालूम हो गया, दूरियां सब मालूम हो गई। तो आपको पोटेंशियल एट पी निकालना है, पोटेंशियल एट ए, तो सभी चार्जेस की वजह से निकालेंगे तो one upon four pi epsilon common ले लो। अब देखिए जब आप ये क्यू लिखेंगे, आपको पढ़ाया गया है कि पोटेंशियल में चार्ज का साइन लिया जाता है और इलेक्ट्रिक फील्ड में डायरेक्शन ली जाती है, ठीक है। तो ये प्लस चार्ज है तो क्यू अपान दूरी क्या लिखेंगे, एपी, ये भी प्लस चार्ज है, प्लस क्यू अपान दूरी क्या लिखेंगे, ए क्यू। ये माइनस चार्ज है, क्या लिख रहा हूँ, ये माइनस चार्ज है तो दूरी क्या लिखेंगे, ए आर, और ये माइनस चार्ज है, दूरी क्या लिखेंगे, ऐसे ही रख दो वैल्यू, आंसर आ गया। तो ऐसा करते हैं, क्यू कॉमन ले लेते हैं, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, यहाँ क्या आएगा, वन अपान ए पी है एल, वन अपान ये है L, minus one upon R है ना, R minus one upon R, तो ये आ जाएगा Q upon four pi epsilon naught two upon L minus two upon R, R का मान है एल अंडर रूट फाइव। एक तो यही आंसर हो सकता है। अब चूंकि यहाँ कुछ कॉमन दिख रहा है आपको, टू कॉमन है और एल कॉमन है, तो टू और एल कॉमन ले लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। जब कॉमन ले लोगे तो वी की वैल्यू क्या आएगी, one upon four pi epsilon naught two Q upon L, ये आएगा one minus one upon under root five. This option is correct. हो सकता है रूट फाइव एलसीएम लेके भी आपको पूछ सकते हैं, तो इसका पार्ट बी इज करेक्ट। तो ये 2011 का क्वेश्चन है, ठीक है। शुरुआत में हम कुछ और पढ़ गए थे, नंबर कुछ और डाल दिया था, ठीक। Next in the next video, thank you.